नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube के चैनल पे, जहां पे आपको करियर और एनिमेशन, वीएफएक्स, मल्टीमीडिया, गेमिंग, इन सारे टेक्निकल जो इंडस्ट्री से रिलेटेड आपको सबसे ज़्यादा बेहतरीन अपडेट आपको यही मिलता है। और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद आपके सपोर्ट के लिए, आपके प्यार के लिए। चलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ कि अगर आप 3D modeling कर रहे हैं, अगर आपको 3D modeling में अपनी करियर बनानी है, अगर आप 3D modeller बनना चाहते हैं तो आपको किन किन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। क्योंकि ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी-अभी हम लोगों की एक टेक्निकल मीट हुई थी जहाँ पे मैं कुछ इंडस्ट्री प्रोफेशनल से मिला, जहाँ पे यश राज फिल्म्स के जो वीएफएक्स डायरेक्टर हैं, सुपरवाइज़र हैं, उनसे भी मेरी मुलाकात हुई और मेरी काफ़ी अच्छी खासी उनसे बात भी हुई कि क्या-क्या चीज़ें आज के बच्चों को सीखनी चाहिए अगर आपको 3D modeling में जानी है तो आपको क्या सीखना चाहिए। देखिए, अगर आप 3D modeller बनना चाहते हैं तो आप किन-किन चीज़ों पे ज़्यादातर ध्यान देंगे जिसका ज़्यादा डिमांड होता है मार्केट में। एक तो है कि आप कैरेक्टर मॉडलिंग पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिए। अगर आपको फिल्मों में, लाइक फिल्मों की चीज़ों में, जैसे फिल्मों में जो मॉडलिंग्स होते हैं उन पे काम करना है तो आपके चांसेस थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाएंगे। एनवायरनमेंट अगर आप कर तो सकते ही हो, करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको जो यहाँ पे बता रहा हूँ वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उस पर अगर आप करोगे तो आपके चांसेस कई गुना बढ़ जाएगा। दूसरा है, आप एनिमल के ऊपर भी आप मॉडलिंग करिए, उस पर भी अपना जो हाथ है उसको साफ करके रखिए, उस पर भी प्रैक्टिस करना है। यानी कि मॉडलिंग में आपको कैरेक्टर, एनिमल, इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है। यानी कि जो क्रिएचर्स होते हैं, क्रिएचर्स वगैरह का ध्यान रखेंगे तो इसमें काफ़ी ज़्यादा और डिमांड है आज के टाइम में। जैसा कि आपने देखा, ये हम लोगों ने लाइव बात करी थी। अगर आप देखोगे पृथ्वीराज चौहान, तो उसमें जो शेर है या फिर भेड़िया हो गया, और ऐसी जो एक था टाइगर मूवी था, ऐसे कई मूवीज़ हैं जिसमें क्रिएचर्स का बड़ा डिमांड रहा है और जिसकी वजह से मूवी में एक जान सी आ गई थी। तो अगर आप 3D modeller बनना चाहते हैं तो आपको इन टॉपिक्स पे आपको अपना हाथ एकदम साफ रखना होगा, प्रैक्टिस करनी होगी और इस पे आपको अपनी कॉन्फिडेंट जो है, कॉन्फिडेंट जो चीज़ें हैं वो कॉन्फिडेंस आपको बना के रखना होगा अगर आपको इस पे काम करनी है। सॉफ्टवेयर की बात करें तो सॉफ्टवेयर में आप माया सीख लें और माया के साथ साथ अगर आप 3D modeling में जा रहे हो तो आपको जी ब्रश आना बहुत ज़रूरी है। माया के साथ साथ आपको जी ब्रश आना ही चाहिए अगर आप मॉडलर खास करके बन रहे हो तो। और जी ब्रश और माया का जो कॉम्बिनेशन है आजकल, आजकल क्या ये शुरू से ही बहुत डिमांड में है। और मैं बहुत जल्द आपके लिए एक मॉडलिंग आर्टिस्ट की भी इंटरव्यू आपके साथ शेयर करवाने वाला हूं, जो टेक्निकल, टेक्निकलर में एज अ मॉडलिंग आर्टिस्ट काम करें, जिनका जिन्होंने एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस है और काफ़ी अच्छा आर्टिस्ट है बंदा, तो उससे भी बहुत जल्द मिलवाऊंगा, तो आपकी और भी डाउट्स क्लियर हो जाएंगी। तो फिलहाल आप माया और जी ब्रश और साथ ही साथ थोड़ा सब्सटेंस पेंटर डिज़ाइनर वगैरह भी सीख लीजिए, क्योंकि अगर आप मॉडलिंग करते हैं तो थोड़ा टेक्सचरिंग करोगे तो आपकी जो शोरील है वो काफ़ी अच्छा बन सकता है और आपकी जो जॉब की चांसेस है वो बढ़ जाएंगी। तो 3D modeling आर्टिस्ट बनना है तो इन चीज़ों का खास ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो चलिए, अगर कोई कमेंट है, कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो कैसी लगी ये भी आप जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक कर लो और चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।